पहला सुख निरोगी काया, दूजा सुख घर में हो माया। सबसे बड़ा सुख निरोगी काया यानी कि एक अच्छे शरीर को बताया गया है, क्योंकि धन का उपभोग भी हम तभी कर सकते हैं जबकि हमारे पास एक अच्छा शरीर हो। और इसी के ऊपर हमारा आज का कार्यक्रम है युवा जगत का, युवाओं के लिए योग। नमस्कार, मैं सीमा आप सबका स्वागत करती हूँ। और योग के बारे में बताने के लिए हमारे स्टूडियो में आज आए हैं अमित सर, जिनको कि योग का बहुत सारा नॉलेज है, जो कि खुद एक योग के टीचर भी हैं। नमस्कार अमित सर, हमारे स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार। धन्यवाद।
और हमारे आज के सहयोगी हैं बरखा जी और लकी जी। सर, योग के बारे में तो बहुत सारी बातें होती है। आज की डेट में इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है, तो योग का मतलब क्या है?
योग शब्द आया गणित के शब्द शब्द से। गणित में हम योग कहते हैं जोड़ना को। अब हम अगर शरीर के अगर रूप में अगर देखें कि शरीर पे हम क्या चीज़ को आखिर हम जोड़ते हैं, तो शरीर में योग है शरीर को अपने फिजिकल एस्पेक्ट को अपने चित्त से यानी कॉन्शियसनेस से अपने मस्तिष्क से जोड़ना। अगर हम ऐसे हम देखें तो चित्त के शांति, चाहे आप फिजिकल मीन से करें ज़रूर या कैसे भी, या मेडिटेशन पे फॉर्म पे करें, वही योग है।
तो सर, योग का जो सबसे इम्पोर्टेंट उद्देश्य क्या है, हम योग क्यों करते हैं?
योग का सही उद्देश्य अगर कहें तो योग केवल फिजिकल नहीं है। अगर आप योग को सिर्फ पोस्चर पे अगर देखें, अगर आप सांस पे ना ध्यान दें, अगर आप अपने चित्त को ना समझें और अगर आपका चित्त अगर शांत नहीं अगर होता है, तो योग आप ऐसे अगर देखें तो योग सिर्फ एक मूवमेंट है।
जी।
जैसे कि जिम्नास्टिक्स में आ, भी लोग करते हैं, स्ट्रेचिंग करते हैं, तो योग केवल स्ट्रेचिंग नहीं है। योग हर पैमाने पे शरीर का मानसिक रूप से विकास, यही योग है।
जी।
तो हम अगर ऐसे देखें तो पूरा जो गोल है, ऑब्जेक्टिव है, ये हमारे चित्त की शांति यानी कि मन आपका मुक्त हो जाए, ये आपका फाइनल गोल होना चाहिए।
जी। तो सर, योगा करते हैं <clears throat> खाली मन के लिए तो हम करते नहीं हैं, क्योंकि जब भी हम योगा में देखते हैं तो उसमें एक्सरसाइजेस भी कुछ इंक्लूड होती है, तो इससे हमको फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, फिजिकल स्ट्रेंथ मिलता है या मन की शांति मिलती है, क्या होता है एग्जैक्टली?
जब आप योग शुरू करते हैं तो आप सबसे पहले तो यम नियम अगर सही तरीके से आप अगर करें तो यम नियम है, आप ठानते हैं, कई चीज़ों को प्रण लेते हैं, then after आप आसन पे स्विच करते हैं और आसन आपका फिजिकल एस्पेक्ट है। एंड जैसे जैसे आप आगे की ओर बढ़ते हैं तो वैसे वैसे आप अलग चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, अपने चित्त की वृत्ति आपकी शांत होती है, आपका मन एकाग्र होता है तो योग स्टार्टिंग जब आप करते हैं तो अपने फ़िज़िकल एस्पेक्ट से आप स्टार्ट करते हैं और फ़िज़िकल एस्पेक्ट से स्टार्ट करते करते आपका ध्यान ऑटोमेटिकली लगने लग जाता है और धीरे धीरे आपका मन ऑटोमेटिकली शांत हो जाता है।
जी। जी।
तो सही मायने में पहले आपने जब स्टार्ट किया तो आपका गोल फ़िज़िकल एस्पेक्ट था, लेकिन जैसे जैसे आप एडवांस होते जाते हैं, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं, तो अपने आप आप गौर करेंगे कि आप बहुत सारे डायमेंशन को एक्सप्लोर करना चालू करते हैं शरीर के, जो कि किसी और और स्पोर्ट्स में या किसी और खेल में जो कि पॉसिबल नहीं हो पाता है।
जी। जी। सर, योगा में जो अ, हर आसन के साथ सांस का बहुत महत्व होता है, तो उससे क्या फ़ायदा होता है शरीर में?
जी, बहुत सही क्वेश्चन है आपका कि साँस का क्या फ़ायदा है। साँस हम बिना खाने बिना खाना खाए दो दिन रह सकते हैं, तीन दिन रह सकते हैं, लेकिन बिना साँस के दो दिन तो दूर की बात, दो मिनट भी रहना बहुत मुश्किल होता है। साँस आपका लाइफ है। जब आप साँस को सही मायने में अगर कंट्रोल करके अगर आप योग करते हैं तो ही आपके अलग डायमेंशंस को आप एक्सप्लोर करते हैं और तभी आपके अलग डायमेंशन, माइंड का डायमेंशन सारे ओपन होते हैं। जैसा आपने सुना होगा कि चक्रा सिस्टम, मेडिटेशन, ध्यान, तो मेडिटेशन, ध्यान, ये सारी चीज़ें तभी पॉसिबल आपका होता है जब आपका सांस कोऑर्डिनेटेड वे में चले।
जी।
हम योग जब करते हैं तो ग्रेविटी के साइड जब हम जाते हैं, जब नीचे की ओर झुकते हैं तो हम सांस को छोड़ते हैं जनरली, क्योंकि ग्रेविटी आपको ऑलरेडी पुल कर रही है, आपको नीचे की ओर आपको खींच रही है।
जी। जी।
और उस टाइम पे अगर आप वापस अगर आप सांस को अगर भरते हैं तो आपके ऑर्गन सपोर्ट नहीं करेंगे उस आसन को सब करने के लिए। सेम जैसे आप जब ऊपर टुवर्ड्स ग्रेविटी के अगेंस्ट जब जाते हैं तो आप सांस को लेते हैं। जब आप सांस भरते हैं तो आपके ऑर्गन्स एक्सपेंड होते हैं क्योंकि अब आप ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रहे हैं। बाकी स्पोर्ट्स में अगर हम ऐसे अगर देखें तो आमतौर पे हम जैसे रनिंग वगैरह भी अगर कर रहे हैं तो हम इतना सांसों पे हम ध्यान नहीं देते हैं।
जी सर।
और सांस ही है आपका जो कि आपके लाइफ को एक्सटेंड करता है। सो योग में सांसों का बहुत महत्व है।
जी सर, एक बोला जाता है कि प्राणायाम हम इसलिए करते हैं क्योंकि प्राणायाम तो पूरा सांसों का ही खेल है और प्राणायाम इसलिए करते हैं कि हमारे शरीर में बहुत सारी ऑक्सीजन भरती है। तो क्या ये सच है कि जैसे हम प्राणायाम करते हैं तो हमारे अंदर ऑक्सीजन स्टोर हो जाती है?
जी बिल्कुल, अगर हम प्राणायाम के अगर शाब्दिक अर्थ को भी अगर हम देखें तो प्राण यानी कि आपका प्राण लाइफ आपका हो गया, और यम का मतलब होता है एक्सटेंशन यानी कि खींचना आपका।
जी।
जब आप प्राणायाम में अगर आप बहुत से लोगों को अगर आपने देखा होगा कि कोई भी अगर प्राणायाम कर रहा है तो आप बेसिकली वो सांस पे ही काम करते हैं। सो नासिका के को एक को बंद करेंगे, दूसरे को से लेंगे फिर, या और भी बहुत सारे प्राणायाम हैं।
जी।
इन सभी में आप अगर देखेंगे, अगर गौर करेंगे तो एक चीज़ कॉमन है, वो आपका सांस।
जी।
अब सांस को आप कैसे लेते हैं और कितना एक्सटेंड करते हैं और कितना लंबा होल्ड करते हैं, यही एक्सटेंशन ही आपके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाता है। खासकर अगर हम देखें तो कोविड के टाइम पे तो प्राणायाम का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्योंकि लंग्स वगैरह कोविड के बाद से लोगों का लोगों ने बहुत ही शिकायत लोगों में हुई कि फेफड़े की कैपेसिटी, लंग्स का कैपेसिटी बहुत कम हो रहा है।
जी। जी। जी।
कई लोगों ने लंग्स की वजह से जी जी।
पोस्ट कोविड भी सर काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही है लोगों को।
तो प्राणायाम बेसिकली आपके नो डाउट आपके फेफड़े की कैपेसिटी को बढ़ाता है, आपके ओवरऑल लाइफ को एक्सटेंड करने का काम करता है।
जी, तो हमारी लाइफ इससे एक्सटेंड हो सकती है, हम लोग ज़्यादा बेटर अपनी लाइफ को जी सकते हैं।
जी बिल्कुल।
सर योगा के बहुत सारे प्रकार होते हैं, तो आजकल तो हॉट योगा, कोल्ड योगा और पता नहीं क्या-क्या बहुत सारे योगा आ रहे हैं, तो आदमी कैसे ढूंढे अपने लिए कि मेरे लिए क्या बेटर है?
जी। जी। आ, किसी को भी कोई भी अगर स्टार्ट अगर करे तो सबसे पहले चाहे आ, ये तो सारे अलग-अलग डायमेंशन हैं, अलग-अलग तौर तरीके से करने का है। जैसे अगर आप अष्टांग विन्यासा को अगर देखें, अगर हठ योग को देखें, अष्टांग विन्यासा में आप एक विन्यासा एक फ्लो में करते हैं।
जी।
आजकल हठ योग में भी आ, लोगों ने बहुत से टीचर्स ने अष्टांग के साथ में हठ योग में भी वेरिएशन ऐड कर दिया, विन्यासा ऐड कर दिया। लेकिन ओवरऑल एक चीज़ कॉमन है जो कि आसन। एक डिफाइंड सीक्वेंस हो कि आ, आप जैसे स्टैंडिंग पोस्चर से आप स्टार्ट करें, स्टैंडिंग के बाद आप बैठने के बाद इस बैठने का पोस्चर करें, बैठने के बाद आप बैक का पोस्चर करें, पेट का पोस्चर लेट के करने का पोस्चर करें, देन पैरों का आपका स्टैंडिंग में ही हो जाता है, then back bending, forward bending. तो ये कुछ सीक्वेंस आप अगर आप अष्टांग विन्यासा या कोई एक पर्टिकुलर नहीं भी अगर कर रहे हैं, चाहे आप चेयर पे भी करें, लेकिन ये हो कि आप बेसिक पोस्चर्स को एक सीक्वेंस में, एक डिज़ाइंड सीक्वेंस में आप आ, पूरा करें।
जी।
तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप हठ योग करें या आप अष्टांग करें, चाहे आप कोई सा भी आप योगा करें, क्योंकि घूम फिर के योग करने के बाद योग का गोल आप पहाड़ पे किसी भी साइड से चढ़ें, आपको अंत में ऊपर एक ही जगह पे, कॉमन जगह पे ही आना है, जहाँ से आपको मून, चंद्रमा आपको हर जगह से एक ही दिखना है।
जी। जी। जी, सही बात है।
वो हर सभी को अपने हिसाब से देखना होगा कि आपको क्या सूट करता है। जैसे आ, किसी का बॉडी बहुत लेथार्जिक है या कोई अगर हेवी अगर है तो अष्टांग करना उसके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है।
जी।
तो वो बेसिकली हठ योग से शुरुआत करें, हठ योग पे करें, और वो भी नहीं तो बेसिक जो नॉर्मल कुछ पोस्चर्स हैं, बितिलासन, मर्जरासन ऐसे, या पश्चिमोत्तानासन, ऐसे कुछ बेसिक पोजेस कर सकते हैं, या चेयर पे बैठ के स्टार्ट करें।
जी।
जी।
ज़रूरी नहीं है कि वो पूरा का पूरा सीक्वेंस हठ योग का ही करें या कर्म योग का करें या राज योग का करें, लेकिन एक चीज़ कॉमन है कि आप आसन करें और डेडिकेटेड वे में करें, यानी हर दिन आपको मैट पे तो आना ही आना है।
जी। सर, एक बहुत कॉमन सी चीज़ें आजकल आती, चक्रा मेडिटेशन वगैरह सुनने में आता है, तो चक्रा क्या है?
जी।
हमारी बॉडी पे कहीं पे कोई पॉइंट है क्या जिनको कि हम टच कर सकते हैं?
आ, जी, आ, चक्रा बेसिकली फोकल पॉइंट होता है और चक्रा के के बारे में आपने जैसा कि आपने जिक्र किया, तो मैं एक बात मैं कहूँगा कि आ, चक्रा ओवरऑल आपके चक्रा सिस्टम आपके पूरे हेल्थ को, मेंटल हेल्थ को, स्पिरिचुअल हेल्थ को हर तरीके से बूस्ट करता है। बट चक्रा को, चक्र योगा किसी एक पर्टिकुलर किसी अच्छे गुरु के अंडर ही करना चाहिए।
जी।
Because अगर आप देखें तो आप चक्रास में या इवन ओवरऑल वैसे तो योग में भी पूरे, चाहे कोई सा भी आप योग करें, आप एनर्जी चैनल्स को यूज़ करना सीखते हैं अपने मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ के लिए। अब अगर चक्रास में आप ध्यान लगाए हैं और मेडिटेशन अगर में अगर बैठे हैं चक्रास अगर, तो चक्रास बेसिकली कोई पॉइंट नहीं है जिसको हम टच कर सकते हैं।
जी।
तो जैसे मैंने कहा कि वो ये फोकल पॉइंट है जिसको कि आप ध्यान में बैठते हैं और ध्यान के थ्रू एग्जैक्टली उस पॉइंट पे कंसंट्रेट करते हैं और ओवरऑल अपने एनर्जी को, ऊर्जा को उस जगह पे केंद्रित करते हैं और उन चक्रास को जागृत करते हैं।
हम्म हम्म।
चक्रास में एक सिस्टम, इसका डेंजर क्या है, सारे ओवरऑल योग में अगर देखें तो ये आया वैसे तांत्रिक तांत्रिक योगा से। एक चीज़ इसमें प्रॉब्लम क्या है कि हर चक्रास एक के बाद एक ही अपग्रेड हो, यानी जागृत होने चाहिए, एक्टिव होने चाहिए। अगर इसका सीक्वेंस अगर ख़राब अगर होता है तो हो सकता है कि मेंटल हेल्थ के लिए आपने जो स्टार्ट किया था, हो सकता है आ, उसका साइड इफ़ेक्ट भी कुछ हो और पागलपन भी हो सकता है।
जी।
तो ठीक है, ये फ़ायदा फ़ायदेमंद चीज़ है, बट ओवरऑल मैं कहूँगा कि किसी को कि चक्रास के पीछे ना जाएं।
अपने आप ट्राई ना करें, किसी प्रॉपर गुरु के पास जाके तभी करें।
हाँ, खुद से ना ट्राई करें। बेशक।
सर, जब आप गुरु की बात ही बोले तो एक आजकल देखने में आता है कि हर गली मोहल्ले में, हर थोड़ी थोड़ी दूर में योगा क्लासेस खुल गए हैं, तो आदमी को कैसे पता चले कि मेरे को यहाँ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये अच्छा है कि नहीं है?
जी, आ, कोई भी पहले स्टार्ट करने के पहले या आप अच्छे से अपनी साइड से पूरी कोशिश करें आ, कि जानकारी वहाँ से लें कि आ, जिस टीचर के भी पास कर रहे हैं वो सर्टिफाइड है, आ, किसी अच्छे जगह से इंस्टीट्यूट से आ, वो सर्टिफाइड है, कितना एक्सपीरियंस है, इस चीज़ का अपने साइड से आ, पुख्ता कर लें, तभी आप ज्वाइन करें। क्योंकि योगा ऐसा नहीं है कि आप जस्ट केवल मूवमेंट आप कर लें, आ, आपने कहीं यूट्यूब में देखा, ऑनलाइन किसी को करते हुए देखा, आपने किसी मित्र को करते हुए देखा या पार्क में करते हुए देखा और आपने कर लिया।
जी।
योगा है आपके ओवरऑल हेल्थ को बूस्ट करने की चीज़। ठीक है, इसके फ़ायदे भी हैं और नो डाउट इसके फ़ायदे हैं। अगर आप कुछ नहीं से अगर आप पूरा अगर पोस्चर प्रॉपर्ली अगर नहीं भी कर पाते हैं और आधा-अधूरा भी अगर कुछ भी आप करते हैं तो भी उसके फ़ायदे हैं। लेकिन एक अच्छा अगर आपको टीचर नहीं अगर मिलता है और आप किसी से या आपने कहीं से बस कॉपी पेस्ट भी अगर आपने किया है तो आ, हो सकता है कि आप अपने बैक पेन को बढ़ा लें या हो सकता है कई ऐसे पोस्चर होते हैं जो आपको नहीं ऐसे टाइम पे करना होता है, वो आप पोस्चर कर रहे हैं।
जी।
जैसे कि उदाहरण के तौर पे प्रेगनेंसी के टाइम पे प्रेगनेंसी के पहले आ, लोग योगा करते हैं, प्रेगनेंसी के बाद में योगा करते हैं अपना वेट लॉस वगैरह करने के लिए। लेकिन प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन पे बहुत लगभग आपको शहर में पूरे विरले ही कोई ऐसा मिलता है, जबकि कायदे से प्रेगनेंसी के दौरान आपको योगा करना चाहिए।
जी।
अब यहाँ एक सर्टिफाइड, जैसे मैंने कहा कि एक सर्टिफाइड एक वेल एक्सपीरियंस टीचर ये आपको आ, बता सकता है, अच्छे से आपको करा सकता है, जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। लेकिन अब अगर यही अगर हमने किसी से देखा और कहीं से बस देख के हमने अगर कर लिया तो इसका एक नुकसान ना केवल बच्चे को है, जच्चे को भी उतना ही है।
जी। जी।
सो लाइफ भी खतरे में। तो आप करने के पहले ये सुनिश्चित करें कि जिस भी टीचर के पास में आप जा रहे हैं वो कहीं आ, से वेल सर्टिफाइड हो, अच्छा एक्सपीरियंस टीचर हो, कोई इसमें जल्दीबाजी ना करें, अच्छे किसी टीचर के पास ही आप ज्वाइन करें।
जी। सर, आजकल ऑनलाइन और ऑफलाइन भी क्लासेस चल रही हैं।
हाँ जी।
कोविड के बाद से शुरू हो गया है, तो हम किसी भी शहर के टीचर्स के साथ कर सकते हैं, तो क्या फ़र्क होता है ऑनलाइन और ऑफलाइन में?
जी, ऑनलाइन और ऑफलाइन में एक बहुत बड़ा फ़र्क देखें तो वैसे तो कोविड के टाइम पे जो भी ऑनलाइन क्लासेस वगैरह स्टार्ट हुए या जैसे जैसे इतना मासेस को केटर करने के लिए लोगों ने ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट किए। ठीक है, अगर आप आपको एक अच्छा अगर टीचर अगर मिलता है तो आ, ये बहुत अच्छी बात है कि आप ऑनलाइन भी आप बहुत कुछ चीज़ें सीख सकते हैं, कुछ नहीं से एटलीस्ट कुछ तो इम्प्रूवमेंट होगा। और आ, एक अच्छा अगर टीचर आपको मिले तो बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट भी आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। ऑफलाइन में आप टीचर के कांस्टेंट सुपरविज़न में होते हैं और टीचर आपको बहुत से पोस्चर को इम्प्रूव करने में आपको खुद भी टीचर सहायक होता है।
जी।
कई बार कैमरे का एंगल आपने जिस तरीके से रखा है वो हो सकता है कि टीचर को आ, वो चीज़ नहीं क्लियरली समझ में आता है।
जी।
जैसे अगर हम देखें कि जानु शीर्षासन सी अष्टांग में जो जानु शीर्षासन का आ, सी जो है, या अगर बी की अगर बात करें तो हम जानु शीर्षासन बी में मूल बंद पे यानी पेरिनियम को अपने एड़ी से हल्का सा दबाते हैं, क्योंकि उससे पेरिनि उससे मूल बंद मूल धारा आपका एक्टिव होता है।
जी। जी। जी।
अब ऑनलाइन में एक प्रॉब्लम समस्या ये होती है कि जिस भी आपने एंगल पे कैमरा को रखा है तो एक टीचर को भी आ, मूल बंद को या आपने पेरिनियम को कितना आपने दबाया है, सही से दबा या नहीं दबा, आप कितना बेंड कर रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि मैंने केवल बेंड, ये केवल बेंड करना है, बट ये बेंड करने के सिवाय आ, बहुत से मुद्राएं, ये सारी चीज़ें, इसका सुपरविजन पॉसिबल मतलब वन टू वन ज़्यादा बेटर है।
जी। और भी कुछ है, हाँ। सर और कितना भी कितना भी एंगल रख ले, चारों तरफ से तो दिख नहीं सकता, जो कि टीचर को जब टीचर होता है तो वो चारों तरफ घूम घूम के देख लेता है अपने स्टूडेंट्स को।
बिल्कुल। एग्जैक्टली। जैसे अगर आप हम अगर बात करें, जैसे अभी आ, साधक अभी पूर्वोत्तानासन कर रहे हैं।
जी।
अब इसमें बहुत से लोगों का पैर दोनों का खुल जाता है और आपको लगेगा कि पंजा सटा हुआ है। सो पंजा हो सकता है सामने से सटा हुआ आपको दिखे, लेकिन एड़ी बाहर है, जबकि दोनों पंजा से लेके और एड़ी दोनों आपका सटना चाहिए, घुटने सटने चाहिए और एल्बो ठीक इसके लाइन पे उतरना चाहिए।
जी। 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 जी।
अब हो सकता है कैमरे में अगर आप ऑनलाइन पे कर रहे हैं तो टीचर को सामने से लग रहा है कि आ, ये तो पॉइंटेड है, लेकिन शोल्डर आपका ठीक लाइन पे आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये पीछे का पॉसिबल नहीं है।
जी। तो पूरे के पूरे व्यूज़ नहीं दिख पाए। अच्छा सर, जैसे इन लोग सपोर्ट्स यूज़ कर रहे हैं, तो क्या योगा में सपोर्ट यूज़ करना चाहिए?
जी।
अलग अलग लोगों के अलग अलग व्यूज़ हैं।
हाँ, जिनकी बॉडी सजा है सपोर्ट, कई बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कि जब वो स्टार्ट भी करते हैं तो शुरुआती दौर से भी कंपेरेटिव टू किसी और के ज़्यादा अच्छा स्ट्रेच कर लेते हैं, ज़्यादा अच्छा फॉरवर्ड बेंडिंग में या बैक बेंडिंग आसानी से कर लेते हैं।
जी।
जो नहीं जिनके लिए आ, हो पाता है, क्योंकि ये सपोर्ट्स प्रॉप्स ये ऐसे भी आपको लाइफ टाइम तो यूज़ करना नहीं है, लेकिन आ, एक टाइम तक अगर जिनको अगर सपोर्ट अगर नहीं अगर होता है तो वो इवन अगर ब्रिक का इस्तेमाल, बेल्ट का इस्तेमाल अगर नहीं भी अगर वो हो रहा है तो वो कुर्सी पे भी आ, कर सकते हैं, वो रस्सियों को पकड़ के ऐसे खींच सकते हैं। तो अपने पोस्चर को करेक्शन के लिए बेझिझक प्रॉप्स का यूज़ करें, सपोर्ट का यूज़ करें, बजाय कि स्पाइन को गलत करने के लिए।
जी।
जैसे अभी अगर आप देखें तो साधक अभी आ, ये अर्धबद्ध पश्चिमोत्तानासन कर रहे हैं।
जी। जी।
अब बहुत से लोगों का ये मुश्किल होता है कि वो हाथ को पीछे ले जाके और पंजे को पकड़ पाएँ।
जी।
अब अगर आप नहीं अगर पकड़ पा रहे हैं तो जाहिर सी बात है या तो आप आधा अधूरा करेंगे या तो आप इस आसन को छोड़ देंगे।
या जी।
अब इसका अगर सपोर्ट के साथ में अगर आप प्रॉप्स के अगर रूप में अगर इसका इस्तेमाल से अगर करें कि प्रॉप्स लेके कैसे कर सकते हैं, तो आप एक पैर में बेल्ट को फंसा के और पीछे से करके और धीरे धीरे हाथ को अगर आप खींचते जाएं तो वो इम्प्रूवमेंट आएगा।
जी। जी।
सेकंड, अगर आप किसी हिसाब से जैसे अगर आप जैसे मैंने कहा आपने ऑनलाइन और ऑफलाइन की बात की, अगर ऑनलाइन या मतलब अगर मैंने किसी को अगर मैंने देख लिया या कहीं से अगर मैंने कॉपी कर लिया, तो जनरली एक बहुत बड़ा जो मिस्टेक करते हैं कि सिर्फ मेरे को बेंड करना है तो बेंड कर लिया।
जी।
जी।
जबकि जब भी आप बेंड करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पोस्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका पोस्चर बिल्कुल सीधा होना चाहिए, बिल्कुल मेरुदंड बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। अगर आप देखें तो साधक बिल्कुल मेरुदंड सीधा करते हुए सामने बेंड कर रहे हैं। तो ये इम्प्रूवमेंट आपका आता है ब्रिक के साथ में, ये आपका आता है प्रॉप्स के साथ में।
ब्रेक के साथ में, हाँ।
हाँ, अगर आप ऑफलाइन अगर आप कर रहे हैं तो यही चीज़ आपका इम्प्रूवमेंट आपका टीचर आपका पकड़ के कराते हैं।
सर आपके टीचर करवा सकते, मतलब सही करना ज़्यादा ज़रूरी है, पोस्चर सही करना बजाय उसके कि आप सपोर्ट के करें चाहे बिना सपोर्ट के करें।
बिल्कुल।
सर आज की डेट में कुछ युवाओं के लिए एक बहुत कॉमन सी जो कुछ प्रॉब्लम्स आ गई है, खासकर जैसे अभी कोविड के टाइम पे दिन भर सिस्टम के सामने बैठे रहते हैं तो back pain, neck pain, shoulder pain, ये तो बहुत कॉमन हो गया है। तो क्या योग में इनका कोई इलाज है या फिर पेन होने से पहले ही हम कुछ केयर ले लें कि आगे ना हो, क्या ऐसा कुछ हो सकता है?
हाँ, जैसा कि मेडिकल साइंस में एक कहावत है कि prevention is better than cure.
जी।
तो बीमारी पहले आए उसके पहले आप बीमारी का उपचार कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। और फिर भी अगर बीमारी अगर वैसा अगर आपने बना लिया अपनी सेडेंटरी लाइफ की वजह से, तो योग ज़रूर शुरुआत करें।
जी।
मैं उनको ज़रूर कहूँगा कि वो योग नियमित रूप से ज़रूर करें। अगर आप पूरे पोस्चर में अगर आप देखेंगे कि इस पूरे सीक्वेंस में कि थ्रू आउट पूरा आ, हर एक अंग प्रत्यंग को छूते हैं। बहुत से आ, आज के डेट में युवा जगत युवा जगत में हम देखते हैं कि लोग कहते हैं कि योग बोर सा लगता है। योग बोर बिल्कुल नहीं है, आपको सीक्वेंस को सही से आपको करना है और आप जैसे जैसे डीप जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आप उसमें डीप जाने में आप उससे आपका और लगाव होगा, इंटरेस्ट आएगा और आप ऑटोमेटिकली आप नोटिस करेंगे कि अब आप पहले से हेल्दी हैं, आपको बीमारी से आप दूर हैं, आपको चोट कम लग रहा है, ये सारी समस्याएं ऑटोमेटिकली दूर हो जाती हैं।
सर एक बार शॉर्ट में बताएंगे कि कौन-कौन सी बीमारियां ऐसी हैं जिनका कि योग करने से इम्प्रूवमेंट हो सकता है?
योग करने से मैं कहता हूँ कि सारी ओवरऑल हेल्थ आपका इम्प्रूव होता है, सिर से पाँव तक आपका हर एक चीज़, हर एंगल आपका बढ़ता है और बेहतर होता है। तो एक पर्टिकुलर किसी एक पॉइंट को कहना ये बिल्कुल इनजस्टिस होगा।
जैसे जो हमारी डेली लाइफस्टाइल की जो प्रॉब्लम्स है, डायबिटिक हो गया, बीपी है, पीसीओएस, पीसीओडी, जो कि ये सब आज की डेट में हर दूसरे तीसरे आदमी को होती दिख रही है, तो क्या ये सब इम्प्रूव हो सकते हैं योग से?
जी बिल्कुल हो सकता है और आप करने के दौरान खासकर आप सांस का ज़रूर ध्यान रखें, पोस्चर का आप ज़रूर ध्यान रखें और नियमित रूप से आप करें।
जी।
खान पान का आप ध्यान रखें कि आप सात्विक भोजन लें, ना कि तामसिक या राजसिक भोजन लें और डेफिनेटली 101% योग में इसका उपचार है। आप करेंगे तो आपके बाल, आपके स्किन, हर एक चीज़ ओवरऑल हेल्थ में इम्प्रूवमेंट आएगा।
सर जब आप आहार की बात किए तो मुझे एक बात याद आ गई।
एक साधक थे जो कि योग करते थे और वो चूँकि ज़बरदस्ती उनको करवाना पड़ता था तो उनको मोटिवेशन दिया गया कि तुम जब भी योग करोगे उसके बाद हम तुमको समोसा खिलाएँगे। थोड़े दिन के बाद वो काफ़ी मोटे दिखे। हमने उनसे पूछा कि तुम मोटे कैसे हो गए? बोले योग तो परमानेंट नहीं हुआ लेकिन समोसे परमानेंट हो गए। <laughs> तो आहार का ध्यान रखना कितना ज़्यादा ज़रूरी है?
आहार का ध्यान रखना योग में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर आपका आहार अच्छा नहीं होगा तो आप अगर आप तामसिक अगर आप भोजन आप ले रहे हैं तो नेक्स्ट डे आप जब मैट पे आप आएँगे तो पहले तो आप आपकी आधी इच्छा ऐसी ख़त्म हो चुकी होगी। आप सामने अगर झुकेंगे तो आपसे झुका नहीं जाएगा। तो आपने ओवरऑल अगर आप देखें तो योग की इच्छा आपकी ऐसे ही ख़त्म हो चुकी होगी और आप करेंगे भी तो गलत पोस्चर के साथ में ही करेंगे। तो आहार बहुत ज़रूरी है और आहार आप सात्विक लें, अच्छा भोजन लें, ताज़ा बना हुआ खाना लें। किसी भी भोजन को अगर आपने बना बनने के बाद तीन घंटे के बाद अगर आप खा रहे हैं तो वो इक्वली ऑक्सीडाइज हो चुका है और वो ओवरऑल आपकी हेल्थ पे अफेक्ट करेगा।
जी, तो सर आज हमको बहुत सारी चीज़ें बताने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक राजा था, वो राजा हिलता नहीं था, बहुत अच्छा राजा था, अपनी प्रजा का बहुत ध्यान रखता था, बस हिलता नहीं था। तो उसके दुश्मनों को तो खबर मिल गई थी, तो उन लोग वेट कर रहे थे कि राजा को थोड़ा सा कुछ हो और हम बिल्कुल इनके राज्य के ऊपर अटैक कर दें। तो राजा को पता चल गया था, राजा सोच रहा था कि मैं क्या करूं, उसने बहुत सारे डॉक्टरों को बुलाया, कोई उसका इलाज नहीं कर पाया। अल्टीमेटली एक आ, साधु जी थे, उन्होंने कहा कि मैं उनका इलाज कर सकता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि उनको पैदल चल के मेरे पास आना पड़ेगा। तो जब राजा पैदल चल के उनके पास गए, उन्होंने फिर दूसरे दिन बुलाया, फिर तीसरे दिन बुलाया पैदल चल के, और धीरे-धीरे बिना किसी इलाज के वो ठीक हो गए। तो हमारे शरीर को मूव करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो राजा हो चाहे कॉमन मैन हो। हमको अपनी लाइफ सही तरीके से जीने के लिए अपने शरीर को मूव करना, और जिसके लिए एक बहुत अच्छा साधन हमारे पास उपलब्ध है योग, जो कि हम घर पे कर सकते हैं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो हम अपने बॉडी को ठीक करने के लिए आगे से ध्यान रख सकते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा योग की तरफ बढ़ सकें। और हमारे साथ होने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी हम ऐसे ही कार्यक्रम लेके आप लोगों से मिलते रहेंगे। नमस्कार।